नमस्कार कोईख इंडिया चैनल में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि मिसुएप पर किसी भी प्रोडक्ट या समान को कार्ट में अड़ कैसे करते हैं तो इस वीडियो को देखते रहे हैं तो अचलिए शुरू करते हैं तो Miso App पर किसी भी product या समान को cart में add करने के लिए सबसे पहले आपको अपने phone में Miso App को open करना है तो चलिए Miso App को open करते हैं open करने के बाद अब आपको यहां पर जो भी समान लेना है simple आप उसका नाम सर्च कर सकते हैं यहां नीचे में category का option दिया गया है आपको जिस भी category का समान चाहि개 यहां से आप वह select कर सकते हैं तो चलिए हाँ पर हमको सारी लेना है तो यहां पर हम search box पे click करते हैं कलिक करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं कि नीचे में add to cart का option दिया गया है अब यहाँ पर क्या करना है कि आपको इस सारी को कार्ट में add करने के लिए add to कार्ट पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ से size यहाँ पर पूछा जागा अगर आपको size select करना है तो यहाँ सब कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फिरी size दिया गया है, यहाँ पर सारी का size नहीं आता है, तो यहाँ पर नहीं size select करने के लिए दिया गया है, अगर यहाँ पर कोई दूजरा product होगा, तो यहाँ पर आपको size select करने के लिए कहेगा, उसके बाद यहाँ पर देख स continue पे click कर देना है, continue पे click करने के बाद यहां से जो product है वो cart में add हो जागा, तो अचली हम back करते हैं, back करने के बाद उपर में देख सकते हैं, कि यहां पर cart का option दिया गया है, तो अचली इस पे click करते हैं, click करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं, कि अपर हम जिस सारी को cart मे एड़ किये थे, यहांपर मेरा एड़ हो गया है, तो इस तरह से आप मी स्वैपर किसी भी प्रोड़क्ट या समान को काट में एड़ कर सकते हैं, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, और इस चैनल को जरू सब्सक्राइब करें, कि स्वैश करें तरह हुआ है स्वार करें, स्पर्छं़, ज प्लाइब कितक शो समान किया है, तरह समान को किया कि औरम एपको लाइक करें देग्राइब करें, और एक भी धरी भीडियो ऊवाथ है, दिaczना.